तो हाय फ्रेंड्स, नमस्कार है आप सभी का, स्वागतम ना दोस्तों हिंदी वाले हैं। तो चलिए, तो जो लोग हिंदी पढ़ते हैं बहुत अच्छी बात है। आजकल हिंदी को कोई तवज्जो नहीं देता है, उस टाइम पे आप लोग हिंदी को सम्मान दे रहे हैं, अच्छी बात है, ठीक है। क्योंकि संस्कृति हमारी जो है ना हिंदी की, देखिए धीरे धीरे डाउनफॉल हो रहा है। और देख लेते हैं, तो आज हम लोग करने वाले हैं semester 3 Hindi major paper 4 का question answer, Ranchi university और Nilambar Pitambar university professor guess paper important question. तो जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदें खरीद लीजिएगा, ठीक है। देखते हैं सबसे पहले कि क्या पढ़ना है इसमें आपको। तो पढ़ना है आपको हिंदी साहित्य प्रतिष्ठा, मतलब प्रतिष्ठा मतलब होता है ऑनर्स, ठीक है। इसमें पढ़ना है आपको semester 3 major paper 4 में हिंदी कथा साहित्य, हिंदी कथा साहित्य कहानी एवं उपन्यास, ठीक है। तो 75 नंबर का एग्जाम होगा, पास करने के लिए 30 नंबर लाना है। इसमें आपको जो पढ़ना है हिंदी कहानी एवं उपन्यास में, ठीक है, और एवं विकास पढ़ना है। साथ में पढ़ना है यूनिट 2 में आपको कितने पाकिस्तान कमलेश्वर जी का लिखा हुआ, मानस का हंस अमृतलाल नागर जी का लिखा हुआ। और यूनिट 3 में पढ़ना है आपको निर्धारित कहानियां, जिसमें आपका दुनिया का सबसे अनमोल रतन प्रेमचंद के द्वारा लिखा गया है, परिंदे जो कि निर्मल वर्मा के द्वारा लिखा गया है, उसने कहा था, किसने कहा था, ठीक है, उसने कहा था, अरे भाई किसने कहा था, तो ये एक कहानी है, उसने कहा था, ठीक है, ये चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की, तो ये पढ़ना है। कोसी का घटवार, ठीक है, शेखर जोशी जी का लिखा हुआ, ये पढ़ना है। चीफ की दावत भीष्म साहनी के द्वारा, तो ये पढ़ना है। इसमें मतलब रोने जैसा स्थिति है, अगर आप दिल से इसको पढ़िएगा ना तो रो लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे तीसरी कसम, तीसरी कसम नहीं तीसरी कसम, फणीश्वर नाथ रेणु जी का है, एकदम मस्त फिल्मी डायलॉग जैसा लगता है, तीसरी कसम। नेक्स्ट है आपका शरणदाता, शरणदाता यानी कि जो रहने के लिए देते हैं, अज्ञेय जी का द्वारा लिखा हो गया है, ठीक है, वात्सल हीरानंद अज्ञेय। दिल्ली में एक मौत कमलेश्वर जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सबसे पहले तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लीजिए 1 मार्क्स वाले, इसमें आपके 5 क्वेश्चन आएंगे, तो इसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और एग्जाम से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हालांकि करवा दूंगा, फिर भी आप पढ़ लीजिएगा, जितना मेहनत करना है कर लीजिए, ठीक है। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप को मैं नहीं पढ़ने के लिए बोलूंगा, क्योंकि अगर आप लॉन्ग आंसर टाइप पढ़िएगा तो शॉर्ट आंसर टाइप अपने आप आपको बनने लगेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पढ़ना है लॉन्ग आंसर टाइप विशेष रूप से, ठीक है। चलिए तो मैं लॉन्ग आंसर टाइप की ओर लेके चलता हूँ आपका। बाकी 1 नंबर या 5 को, 5 नंबर या 2 को, और बाकी सभी आएंगे आपको 15 मार्क्स वाले 6 क्वेश्चन, जिसमें से किसी 4 को बनाना होगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं लॉन्ग आंसर टाइप। इसको पढ़िएगा तो आपका 1 मार्क्स वाला अपने आप बन जाएगा, 5 मार्क्स वाला भी अपने आप बन जाएगा, ठीक है।
तो लंबा वाला को पढ़ना है, बड़ा वाला को। पहला है हमारा हिंदी कहानी के उद्भव को संक्षेप में लिखिए। हिंदी कहानी का उद्भव किस प्रकार हुआ है संक्षेप में लिखना है, छोटा, ज्यादा बड़ा नहीं, ठीक है। और 15 मार्क्स वाले क्वेश्चन का आंसर आपको 3 खड़ा पन्ना में करना है, यानी कि 6 पेज। और अगर आपकी लिखने की स्पीड कम है तो 2 खड़ा पन्ना यानी कि 4 पेज में करना है, ठीक है। यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, हिंदी कहानी के उद्भव को संक्षेप में लिखिए। हिंदी कहानी के उद्भव और विकास की संक्षिप्त रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो इसको यहाँ से पढ़ लेना है, इतना बड़ा बड़ा नहीं लिखना है, आपको पढ़ना है यहाँ से और अपने शब्दों में आंसर करना है, ठीक है। हिंदी उपन्यास के उद्भव और विकास को संक्षेप में लिखिए, वही है ये जो है आपका क्वेश्चन नंबर ये जो 1 है वही है, ठीक है। हिंदी कहानी के उद्भव को संक्षेप में लिखिए, उद्भव एवं विकास को संक्षेप में लिखिए। चाहे आपको ये भी पूछ सकता है कि हिंदी सॉरी वो कहानी था, ये उपन्यास है, ठीक है। थोड़ा सा चेंज कर दीजिएगा, कहानी आपका छोटा होता है, उपन्यास बड़ा होता है, ठीक है। तो सेम उसी टाइप से लिखा है, बस वहां पे कहानी था, यहाँ पे आपका उपन्यास है, ठीक है। मतलब फॉर्मेट एक बार बनाना सीख जाइएगा ना, तो आपका एक क्वेश्चन का आंसर सेम उसी टाइप से होना लगेगा, ठीक है। अगला है आपका लेखक के दृष्टिकोण से कितने पाकिस्तान का आलोचनात्मक समीक्षा करें। अब देखिए यहाँ पे बोला गया है कितने पाकिस्तान, कमलेश्वर जी के द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ पे है आलोचना, आलोचना मतलब दोस्तों कमी, तो इनके लेखन में ये जो क्या क्या कमी रह गया है वो बताना है, ठीक है। तो वो चीज आपको बतानी है अपने शब्दों में, किताब से ज्ञान लीजिए, पढ़िए और अपने शब्दों में आंसर कीजिए। अगला है आपका मानस का हंस उपन्यास में किन किन समस्याओं का निरूपण किया गया है, अथवा मानस का हंस उपन्यास में चित्रित समस्याओं पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। मानस का हंस जैसे ही आप पढ़िएगा तो उसमें पता चलेगा कि कौन कौन से मुख्य समस्याएं हैं और उसका समाधान क्या है, ठीक है। तो देखिए जैसे कि लिखित रूप में देखा जा सकता है, काम और भक्ति अथवा राग एवं विराग की समस्या है, जाति पाति की समस्या को बताया गया है, नारी की घुटन की समस्या को बताया गया है कि कैसे वो एक ही स्थान पर रह के घुटने लगती है, ठीक है, दुनिया की तमाम विविधताओं से दूर हो जाती है। नेक्स्ट है आपका पाखंडी समाज में आदर्श की रक्षा कैसे की जाए, ये भी एक समस्या है, ठीक है। सांप्रदायिक की समस्या है, धर्म से संबंधित समस्या, तो इन सभी को बताना है। पढ़ने के बाद आपको सब कुछ पता चल जाएगा। अगला हमारा यहाँ पे औपन्यासिक तत्वों के आधार पर मानस का हंस, औपन्यासिक तत्वों के आधार पर मानस का हंस उपन्यास की समीक्षा करना है, ठीक है। तो एगो मतलब पूरा का पूरा इसमें आपको पढ़ना ही पड़ेगा और कोई उपाय नहीं है, क्योंकि यहाँ से आप जोड़ के नहीं लिख सकते, कहानी है तो पढ़ना पड़ेगा, तभी आप उसका आंसर जान पाइएगा, ठीक है।
नहीं तो रामायण पढ़वे नहीं करिएगा और पूछेंगे सीता किसकी पत्नी थी तो बताइए नहीं पाइएगा, ठीक है। तो पढ़िएगा तब ना कि सीता श्री राम की पत्नी थी। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मानस का हंस उपन्यास के आधार पर उपन्यास की नायिका रत्नावली का चित्रण कीजिए, ठीक है। कैसा चित्रण? तो चरित्र चित्रण, उसका चरित्र कैसा था, स्वभाव कैसा था, हाइट कैसा था, ये चीज बताना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मानस का हंस उपन्यास में रत्नावली एक ऐसी विदुषी नारी के रूप में चित्रित हुई है। कैसा बोला गया? विदुषी, ठीक है, चित्रित हुई जिसे उसके दुर्भाग्य ने एक वीर हिनी नारी का स्वरूप प्रदान किया है। इस कथन के परिप्रेक्ष्य में रत्नावली का चरित्रांकन कीजिए, ठीक है। चरित्र का अंकन कीजिए चाहे चरित्र का चित्रण कीजिए, बात सेम है, ठीक है। मतलब उसके बारे में बताना है, उसका स्वभाव परिचय देना है, ठीक है, उसके कर्म बताने हैं, कैसे काम करते थे, कैसा रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट आपका मानस हंस उपन्यास के आधार पर गोस्वामी तुलसीदास का चरित्र चित्रण करें। अब देखिए यहाँ पे गोस्वामी तुलसीदास का क्या मत है वो चीज बताना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे प्रेमचंद जी का जीवन परिचय प्रस्तुत करें एवं उनके व्यक्तित्व व कृतित्व पर प्रकाश डालिए, ठीक है। धनपत राय प्रेमचंद के बचपन का नाम सबको जानते ही होंगे, हाँ नहीं जानते तो जान लीजिए। और क्या बोलते हैं, कलम का जादूगर प्रेमचंद को ही बोला जाता है, ठीक है। प्रेमचंद जी के जीवन वृत्त, व्यक्तित्व, कृतित्व, ठीक है, मतलब प्रेमचंद का बायोग्राफी, ठीक है, मुंशी प्रेमचंद के बायोग्राफी। हिंदी साहित्य में अगर कोई भी व्यक्ति अगर 10th तक भी पढ़ा हो तो किसी लेखक का नाम जाने या ना जाने, प्रेमचंद का नाम सबको जानता है, दो बैलों की कथा से, ना। <laughs> चलिए नेक्स्ट है आपका यहाँ पे मुंशी प्रेमचंद का संक्षिप्त जीवन परिचय दें। मुंशी प्रेमचंद की बहुत बड़ी खासियत क्या है मालूम है? इन्हें कभी घमंड नहीं हुआ अपने पढ़ाई पे, ठीक है, या फिर अपने जितना भी अचीवमेंट किए, ये एक सादा जीवन जीते थे और कभी मतलब लोगों से रूढ़ता से बात नहीं करते थे। दया भाव, सहानुभूति भाव और समाज के जो मुख्य समस्याएं थे उनको उजागर करने का काम करते थे, ठीक है। अगला हमारा कहानी। कहानी क्या है? दुनिया का सबसे अनमोल रतन, ठीक है, का वर्णन करना है। प्रेमचंद कृत दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी की समीक्षा तथा पात्र का परिचय देना है कि कौन कौन किस पात्र में थे, ठीक, और किनका किस रूप में दर्शाया गया है। आगे देख लेते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे पढ़िएगा, पढ़िएगा तो आपको अच्छा भी लगेगा, ठीक है। और पात्र का नाम भी आपको इस टाइप से दे देना है, जैसे दिल फिगार, ठीक है, फिर आपका दिल फरेब, आगे देख लेते हैं नेक्स्ट। तो अगला हमारा है क्वेश्चन यहाँ पे, प्रेमचंद कृत दुनिया का सबसे अनमोल रत्न कहानी का सारांश लिखिए। देखिए ये क्वेश्चन वही है, बस यहाँ पे आपको शॉर्ट में लिखना है। सारांश मतलब डायरेक्टली बता देना है कि कहानी से हमें क्या सीख मिलती है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो प्रत्येक कहानी से आपका दो दो क्वेश्चन बनाया गया है, देख रहे हैं ना। कहानी कला की दृष्टि से परिंदे शीर्षक की समीक्षा करें अथवा परिंदे शीर्षक कहानी की विशेषताओं को बताना है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। तो अगला हमारा क्वेश्चन है, निर्मल वर्मा के व्यक्तित्व पर कृतित्व पर प्रकाश डालें। कृतित्व जब भी बोला जाए, व्यक्तित्व मतलब तो समझ गए कि कहाँ जन्म हुआ, कितना पढ़ाई लिखाई किए हैं, क्या क्या काम किए, और कृतित्व मतलब विशेष रूप से बताना है कि कौन कौन से उन्होंने ग्रंथ लिखे, मतलब कविता लिखी, कहानी, उपन्यास जो भी लिखा है वो बताना है, ठीक है। कब से लिखना शुरू किया, कहाँ पे, और सब कुछ इस तरह से डिटेल में बताना है। अगला है हमारा, उसने कहा था, किसने कहा था? अरे वही याद करो जो मिली थी, ठीक है, उसी ने कहा था। <laughs> याद आया? नहीं नहीं, सब भूल गए, सब और यादों नहीं करना है। तो उसने कहा था कहानी का विश्लेषण कहानी के तत्वों के आधार पर कीजिए। कथ्य और शिल्प की दृष्टि से उसने कहा था कि I never <laughs> छोड़िए, कहा गया कि उसने कहा था कहानी की समीक्षा कीजिए, ठीक है। कथ्य और शिल्प की दृष्टि से कहा था कहानी की समीक्षा कीजिए। ये कहानी मुझे बहुत पसंद है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी की कहानी उसने कहा था संरचना पक्ष का विचार कीजिए, ठीक है। और सुखमय जीवन बुद्ध का कांटा और उसने कहा था, ठीक है, उसने कहा था कहानी उनकी ख्याति का आधार है, पढ़ लीजिएगा यार, ठीक है। हालांकि मैं इसको मतलब थोड़ा सा मजाकिया फॉर्म में ले लेता हूँ, कोई बात नहीं, उसको सीरियसली मत लीजिएगा। चंद्रधर शर्मा जी की कहानी उसने कहा था कहानी का सारांश लिखिए। उसने कहा था कहानी की अपने शब्दों में प्रस्तुत कीजिए कि उससे हमें क्या सीख मिलती है, ठीक है। तो बस अंतिम क्वेश्चन अब आ जाते हैं, कोसी का घटवार, ठीक है, कोसी का घटवार, घटवार एक जाति होती है और कोसी जो है एक जगह का नाम है, कोसी का घटवार। कहानी में संक्षेप में प्रस्तुत करना है कि ये हमें क्या सीख देती है, कोसी का घटवार का सार क्या है, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है। कहानी कोसी का घटवार का समीक्षात्मक वर्णन कीजिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो नेक्स्ट है आपका यहाँ पे क्वेश्चन, भीष्म की कहानी, ये मोस्ट इंपोर्टेंट आप नोट कर लीजिए। चीफ की दावत, ठीक है, अपने बॉस को बुलाता है खाने पे और अपनी माँ को लात मार के मतलब साइड में रख देता है वो अलग रूम में ना।
यही है इसका कहानी का मूल भाव। मतलब आदमी अपनी तरक्की के लिए कुछ हद तक भी गिरने को रेडी हो जाता है। ये देखिए, ये गलत चीज है, ठीक है। मालूम है मेरा जॉब लगा था तो मुझसे मांगा गया घूस, मैंने मना कर दिया साहब कि मैं नहीं दूंगा यार, चाहे आप जॉब दो या ना दो, जाने दिया यार, भागो। <laughs> ठीक है, हाँ मालूम है अभी थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, लेकिन घूस लेके काम नहीं करना है बस। इसी तरह से अपनी तरक्की के लिए मैं किसी को मतलब कोई भी गलत काम नहीं करूंगा, सिंपल सी बात, ठीक है। ईमानदारी सबसे अच्छी नीति है, honesty is the best policy, ठीक है। चलिए, भीष्म की कहानी चीप की दावत की समीक्षा कीजिए। कहानी तत्वों के आधार पर चीप की दावत कहानी का विश्लेषण कीजिए। और नेक्स्ट आपका यहाँ पे एक ही कहानी को घुरा घुरा पूछा गया है, इसमें समीक्षा बोला गया है, इसमें बोला गया है विशेषण, ठीक है, सॉरी विश्लेषण, विश्लेषण को ही समीक्षा बोलते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है कि विचार कीजिए, ठीक है, कहानी के शिल्प के आधार पर विचार कीजिए। और फिर यहाँ पे बोला गया कि संरचना पक्ष को पर विचार कीजिए। तो कौन सब एक है, बस शब्द बदल दिए गए हैं, ठीक है। तो बुखार बोलिए चाहे ज्वर बोलिए चाहे फीवर बोलिए, बात बराबर है, उसी तरह से है, शब्द बदल दिए जाते हैं और वही कथन है, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, कहानी की सार, लंबी कहानी की अनिवार्यता व शीर्षक की सार्थकता विवेचना करें। तीसरी कसम का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तीसरी कसम मतलब इससे पहले भी दो कसम हो चुका है, ठीक है, तब ये तीसरा कसम हुआ है। और अंतिम है बस, इसके बाद आपका नहीं है ना, और भी है जी, नहीं है, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं, इसमें है आपका दिल्ली में एक मौत, दिल्ली में एक मौत कहानी का सारांश अपने शब्दों में लिखें। अगर सच में बताऊं, अगर आप लोग सीरियसली होकर पढ़िएगा ना 3-3 घंटा, तो मुझे लगता है कि 3-3 घंटा 3 दिन में पढ़िएगा ना तो ये आपका पेपर खत्म, ठीक है। 9 घंटा का आप लोग पढ़ के खत्म कर दीजिएगा पूरा। 9 घंटा तो मैं बहुत ज्यादा बोल दिया, एक दिन में 2 कहानी पढ़ो, ठीक है, आराम से आप खत्म कर दीजिएगा 3 दिन में। चलिए, बाकी आप पे डिपेंड करता है आप कितना मेहनत करते हैं। अंतिम टाइम में कम से कम एक महीना तो जी जान लगा के मेहनत करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन है हमारा, शरणदाता कहानी को अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए, कहानी शरणदाता का सार प्रस्तुत कीजिए, या शरणदाता कहानी की समीक्षा प्रस्तुत कीजिए। तीनों का सेम है, ठीक है। कहानी के सार, लंबी कहानी की अनिवार्यता व शीर्षक की सार्थकता का विश्लेषण कीजिए। तीसरी कहानी का विश्लेषणात्मक वर्णन कीजिए। तो ये आपके कुछ इस टाइप से क्वेश्चन थे जो कि पूछे गए हैं।
<clears throat> पूछे की संभावना है, ठीक है। अब देखिए मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको दे दूंगा जल्दी ही, और इसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कोशिश करूंगा देने का। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you. और हाँ, कोई भी पढ़े या ना पढ़े, आपको पढ़ना है सेक पेपर, जो कि एलिमेंट्री कंप्यूटर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, वो पेपर आपको फेल करवा सकता है। ये सब तो पास कर ही जाइएगा डेफिनेटली, इसमें सब कोई पास कर जाएगा, इस सब में जितना है सब पेपर पास कर जाइएगा, बस फेल होने का एक ही संभावना है सेक पेपर। तो उसका जितना भी मैंने वीडियो अपलोड किया है सबको एक एक करके छान छान के खोज खोज के देख लीजिए, क्योंकि वह पेपर हाँ ठीक है डरा देगा आपको। Okay bye.